ॐ क्लीं बगलामुखी सर्वदुष्टानां वाचं मुखं स्तंभ जीवाकीलाय बुद्धिविनाशा ह्लीं ॐ फट् स्वाहा। ॐ ह्लीं बगलामुखे नमः। ॐ वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ॐ श्री गणेशाय नमः। माँ बगलामुखी की स्थापना 28 तारीख को होगी। जी जी।
जनता से क्या कहना चाहेंगे, जो लोग हिमाचल में जाते थे माँ बगलामुखी के मंदिर के दर्शन करने, सेम वैसा ही मुख्य द्वार, सेम वैसा ही भव्य मंदिर जम्मू के बीरपुर के मंडल खड़ा इलाके में बनने जा रहा है और 28 को स्थापना। जनता से क्या कहेंगे?
सभी जनता यहाँ पे आए, हमारे जम्मू में भव्य मंदिर बनने जा रहा है, सबसे बड़ा मंदिर है ये, हमारे गुरुजी के द्वारा मंदिर बनाया जा रहा है। जी, जी। नमः। माँ बगलामुखी की स्थापना 28 तारीख को होगी। जी जी।
जनता से क्या कहना चाहेंगे, जो लोग हिमाचल में जाते थे माँ बगलामुखी के मंदिर के दर्शन करने, सेम वैसा ही मुख्य द्वार, सेम वैसा ही भव्य मंदिर जम्मू के बीरपुर के मंडल खड़ा इलाके में बनने जा रहा है और 28 को स्थापना। जनता से क्या कहेंगे?
सभी।
नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। जम्मू वासियों के लिए खुशखबरी, यानी कि पहला जम्मू का भव्य मां बगलामुखी का मंदिर का निर्माण हुआ, जिसकी मूर्ति स्थापना 28 अप्रैल को होने जा रही है और एक भव्य भंडारे का भी आयोजन किया गया है। और जिस तरह से ये सामने दृश्य देख रहे हैं, पूरे हिमाचल में जिस तरह से मां बगलामुखी का मंदिर जो मुख्य द्वार है, सेम जम्मू में भी ऐसा मंदिर बनना है, बना है माँ बगलामुखी का। यानी अब आप हिमाचल की जाए अपने जम्मू में यहाँ पर आके माँ बगलामुखी के दर्शन करने कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये सामने जो द्वार है, यहाँ पर यहाँ पर माँ बगलामुखी की जो मूर्ति है वो यहाँ पर स्थापना होएगी। चलिए, इस समय अरुण शर्मा जी हमारे साथ जुड़े, इनसे जानने का प्रयास करेंगे। जम्मू में पहला माँ बगलामुखी का मंदिर जो जम्मू वासियों को मिलने जा रहा है, बड़ी खुशी की बात बात है। माँ बगलामुखी के दर्शन करने हिमाचल में जाना पड़ता था, पर वैसे ही भव्य मंदिर जो हमारे बीरपुर के मंडलखड़ा इलाके में बनने जा रहा है, एक खुशखबरी है जम्मू वासियों के लिए। सर, क्या कहना चाहेंगे इस मंदिर को लेकर?
एक तो रश्मि मैडम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ आए। हमारे इलाके की बहुत बड़ी शान है जहाँ जो बनने जा रही है, जहाँ भव्य मंदिर बना हुआ है ऑलरेडी। तो उसकी कल जो माता बगला जी की मूर्ति कल लाई, जो कामाख्या से आई है, माँ कामाख्या से, और कल बड़े काफ़ी ज़्यादा लोग थे, हज़ारों की संख्या में। वहाँ खड़ा मेन रोड से लेके वहाँ ढोल धमाके बाजे वगैरह सारा, बड़े बड़े ऑफिसरान, बड़े बड़े पदाधिकारी, पूरी जनता इलाके की, पूरे जिले सांबे के लोग, सब लोग आए। और माता रानी का जहाँ रखा वो अभी उन्होंने अनाज में उनको रखा हुआ है। तो अभी आप सुन रहे हो राम कथा चल रही है, गुरु जी राकेशानंद जी महाराज, इनकी मेहनत कठी बड़ी कठिन लगन है इनकी। वो पिछले चार साल से ये लगे हैं। जब शुरू में आए थे तो आपने देखा ये पहाड़ी है, जंगल है सारा, जहाँ एक तिरपाल लगा के बैठे थे जहाँ, और आपने, आप खुद ही सोचते हो कि इतनी मुश्किल में, इतने जंगल में इतने शेर हैं, जहाँ दुनिया भर के जंगली जानवर हैं, उनके बीच तपस्या की, माता रानी की कृपा ही थी। तो कल जो भव हो गए, जब ये बोल रहे थे सबके सामने कि माता रानी ने मेरी सुनी और मेरे ये सब कुछ हो गया। तो अब अट्ठाईस तारीख को ये जहाँ स्थापना होगी माता जी की, और पूरे इलाके को बहुत बड़ी गर्व है, खास करके जम्मू सूबे को, क्योंकि वो भी माता रानी, वो भी पूजनी हम लोग हिमाचल जाते थे, तो अब लोगों को जहाँ मिल जाएगा जो हवन कराएंगे अपना कल्याण के लिए, जो भी अपनी मनोकामना रखते हैं, ये तो साक्षात माता है, ये तो तत्काल सर्विस देती है, श्रद्धा लेने वाली होने होनी चाहिए। तो इसलिए रश्मि मैडम जी बहुत बड़ी खुशी की बात है। हम तो सेवा में हम भी लगे हैं, जितनी गुरु जी हमें आदेश देते हैं उसके मुताबिक बहुत सारे लोग इलाके के पूरे, आपने देखा भव्य मंदिर बना हुआ है, मूर्तियाँ अलग अलग हैं, शिव भगवान की आगे स्थापना कर दी है दो तीन महीने पहले उनकी मूर्ति की, हनुमान जी का हो गया, शनि जी का हो गया, अब माता जी का भी हो जाएगा तो चलो आप सबके लिए मुबारक है।